Hello everyone, welcome to all India's number one learning platform iQuanta पर बच्चों ढेर सारा स्वागत है। आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे और आगे की प्रिपरेशन आप स्टार्ट कर दिए होंगे अपने नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए, जो कि आने वाला है C U E T twenty twenty three का एग्जाम, जहां पर general knowledge and current affair का पोर्शन कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये तो आपको पता ही चल गया होगा, क्योंकि करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आ रहे हैं, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन, कौन क्या कहाँ किसको क्या जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है, सुपरलेटिव्स के क्वेश्चंस, कौन कब कहाँ, झरने कहाँ पे हैं, तालाब नदियाँ कहाँ पे, तो इसी तरीके से फैक्ट्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो उसी टॉपिक से related one of the most important topic में से एक जो अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, list of the father of different fields in India and world. जो आज का टॉपिक है, क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है, फादर ऑफ नेशन किसको कहते हैं, father of unrest in India किसको कहा जाता था, ठीक है ना, फादर ऑफ ग्लोबल वार्मिंग के जो अलग अलग तरीके से आप देखते हो एटमॉस्फेयर वगैरह में नए नए चेंजेज होते हुए रहते हैं, तो जो मतलब अपने अपने क्षेत्र में अगर वेरियस फील्ड्स में अपने अपने क्षेत्रों में जो बहुत ही बड़ा काम किए हैं, कोई इन्वेंशन किया है, तो ये सब दुनिया भर के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, चाहे वो इंडिया के लेवल पे हो चाहे वर्ल्ड के लेवल पे हो। तो उन्हीं टॉपिक से रिलेटेड हम कुछ यहाँ पे लिस्ट लेके आए हैं जो वेरियस फील्ड से रिलेटेड, चाहे वो इंडिया से हो चाहे वर्ल्ड से हो, जिनका नाम आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सब लोग ज्वाइन कर लें क्लास को और देखते हैं क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट, जो कि एग्जाम में काफी बड़ा रोल प्ले करने वाला। ठीक है बच्चों, जल्दी से क्लास को शेयर कर लीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोग ज्वाइन कर लीजिए ताकि अच्छे तरीके से हमारा सेशन हो सके और हम ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर चुके। ठीक है, तो सबसे पहले बच्चों हम लोग क्या देखने वाले हैं, इंडिया के लेवल पे देखेंगे, ठीक है ना। भारत में किन किन लोगों को डिफरेंट फील्ड्स में फादर कहा जाता है। फादर मतलब आप समझ सकते हैं, इंट्रोड्यूस किया उस चीज को, किसी भी चीज को इंट्रोड्यूस किया, उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाया, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंची, मतलब उसका एक तरीके से करता धरता जिसको जाना जाता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, who is known as father of modern India, ठीक है ना, आधुनिक भारत के जनक किसको कहा जाता है, ऐसा भी क्वेश्चन बहुत बार आया है, ठीक है ना। तो फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया किसको कहते हैं, राजा राम मोहन रॉय को। क्यों कहा जाता है, आपको पता है कि एक एक समय हमारा देश जो है बैड प्रैक्टिसेस, बैड एबिल्स, जो आपकी सोशल एबिल्स वगैरह थी, इन सब में आप समझ ही सकते हैं दो सौ साल डेढ़ सौ साल पहले क्या चीजें थी, लोग विश्वास करते थे कि अंधविश्वास में डूबे रहते थे। तो अंधकार का युग चल रहा था एक तरीके से, लोग अवेयर नहीं थे लोग चीजों से। अब आप जानते हैं ब्रिटिश समय के, ब्रिटिश एरा के समय भी सती प्रथा वगैरह कितनी ज्यादा प्रचलित थी। तो ये सब सारी चीजों को हटाने का काम इन्होंने किया, खत्म करने का काम। बहुत सारे मूवमेंट्स इन्होंने चलाए, ब्रह्म समाज की स्थापना की, ठीक है। तो ये सब सारी चीजों इन्होंने किया जो लोगों के अंदर एक नया अवेयरनेस आया, लोग एक पुरानी दुनिया से समझ लीजिए नए दुनिया में आए, ठीक है ना, मॉडर्न इंडिया, लोगों को नए रास्तों पे लाए। तो इसका बहुत बड़ा रोल इनको जाता है। तो that's why he is called father of modern India, ठीक है। कई सारे क्वेश्चंस इनमें आते हैं। इनको ये भी पूछा जाता है राजा राम मोहन राय ना, तो ये राजा इनका क्या था, एक टाइटल था। तो राजा की इनको टाइटल मिला था, उपाधि मिली थी। तो ये भी पूछ लेते हैं राजा की उपाधि या टाइटल इनको किसने दिया, तो याद रखना बच्चों, इसका टाइटल इनको दिया था अकबर सेकंड ने दिया था, ठीक है ना। मुगल एम्परर थे अकबर सेकंड, उन्होंने इनको टाइटल दिया था राजा की, ठीक। तो ये सब बेसिक्स हैं इनके बारे में। बाकी father of republic of India किसको कहा जाता है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर को, ठीक है ना। आर्किटेक्ट ऑफ इंडिया इनको कहा जाता है, ठीक है ना। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क आपके one of the most important person थे जो कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बनाया गया, तो आप समझ सकते हैं। फादर ऑफ मिसाइल प्रोग्राम, जो हमारा मिसाइल प्रोग्राम है, आपको पता है मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। तो फादर ऑफ मिसाइल प्रोग्राम किसको कहा जाता है? Doctor A P J Abdul Kalam. क्या? डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं, इतने बड़े साइंटिस्ट थे, ठीक है। इनका फुल फॉर्म वगैरह भी कई सारे एग्जाम इंटरव्यू वगैरह में पूछ लेते हैं। इनका पूरा नाम क्या है? अबुल फकीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। ये सब बेसिक चीजें आपको पता होना चाहिए। फादर ऑफ कॉमिक बुक्स किसको कहा जाता है? अनंत पाई को कहा जाता है। And father of space programme, जो इंट्रोड्यूस किया स्पेस प्रोग्राम में, हमें क्या बनाया, एक्सक्लूसिव बनाया, अपने निर्भर बनाया, इंडिपेंडेंट बनाया, तो जिसको जाता है श्रेय बच्चों वो हैं विक्रम साराभाई, ठीक है ना। उसके बाद फादर ऑफ नेशन, तो बच्चे बच्चे जानते हैं, हर एक जानता है, राष्ट्रपिता है। फादर ऑफ नेशन किसको कहा जाता है? महात्मा गांधी जी को कहा जाता है, ठीक है। बात समझ में आ रही ना? ठीक, वेरी गुड, बने रहिए इसी तरीके से, सारी बातें आपको पता चले, काफी इंपॉर्टेंट है, एक दो क्वेश्चन आ जाता है आपके एग्जाम में, ठीक है। आगे देखते हैं कुछ फादर्स जो कहे जाते हैं। फादर ऑफ ब्लू रेवोल्यूशन बच्चों पूछा जाता है। फादर ऑफ सिनेमा देख लीजिए, सबसे पहले दादा साहब फाल्के को कहा जाता है। इन्होंने कितने सारे इन्वेंशंस किए, कितने एसेसरीज की, जो आज के समय पूरे विश्व लेवल पे इनकी जो आर्ट ऑफ सिनेमेटोग्राफी वगैरह थी काफी बेहतर मानी जाती है दुनिया भर में, तो इसलिए इनको कहा जाता है इंडियन सिनेमा को रास्ते पे ले आए, मतलब एक ऐसे रास्ते पे ले आए जो वर्ल्ड लेवल पे उसकी पहचान बनी। That's why he is called father of Indian cinema. तो Dada Saheb Phalke, father of blue revolution Arun Krishnan and Hira Lal चौधरी को कहा जाता है father of blue revolution. Father of gold revolution किसको कहा जाता है? तो वो है निरपख तूतज को कहा जाता है, ठीक है ना। व्हाइट रेवोल्यूशन खूब क्वेश्चन पूछा जाता है, father of white revolution known as Verghese Kurien, ये कई बार क्वेश्चन आया है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। Then father of linguistic democracy किसको कहा जाता है? पोट्टी श्रीरामुलु। किसको कहा जाता है? पोट्टी श्रीरामुलु। ये कांग्रेस के उस समय नेता हुआ करते थे नाइनटीन फिफ्टी थ्री के समय में, जब आपका क्या हो रहा था, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स हो रहे थे, तो उस समय मांगे उठ रही थी कि भाषा के आधार पे, लिंग्विस्टिक बेसिस पे स्टेट्स को अलग किया जाए, ठीक है। लेकिन सरकार नए नए कमेटीज बना रही थी, बात लोगों की मान नहीं रही थी, इन the sense कि सरकार का भी मानना था कि अगर हम एक स्टेट को बांट देंगे on the basis of linguistic तो सब भैया आ जाएंगे दरवाजा खटखटाने, हमें भी अलग करो, हमें भी अलग करो। तो सरकार जो है कमेटी बना के फाइनल यही कह देती कि ना, भाषा के आधार पे हम राज्यों को नहीं बांटेंगे। तो ये पोट्टी श्रीरामुलु लीडर हुआ करते थे, तो इन्होंने अनशन पे बैठ गए, ठीक है ना, अनशन पे बैठ गए और उनचास डेज तक इन्होंने भूख हड़ताल किया और फाइनली इनकी डेथ हो गई। उसके बाद बहुत सारे आपके वायलेंस वगैरह हुआ, तो जब इतना डेथ हो गई तो समझ ही सकते हो सरकार को झुकना पड़ा। तो फिर इन, उसके बाद लिंग्विस्टिक बेसिस पे पहला स्टेट रीऑर्गेनाइज किया गया and the name of the state is, क्या था, कौन सा स्टेट? आंध्र प्रदेश, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद धीरे धीरे सब बढ़ना हो गए। देखो चौदह स्टेट्स से आज हम लोग अट्ठाईस स्टेट्स पे आ गए। कई सारे रीजनों से स्प्लिट होते गए राज्य, अपना कुछ एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से, कुछ लिंग्विस्टिक बेसिस पे कई सारे स्टेटों को अलग किया गया। तो शुरुआत कहीं न कहीं इन्हीं की वजह से था, बड़ा रोल था इनका, तो that's why is known as father of linguistic democracy, ठीक है। अब देखते हैं आगे कुछ नए फादर, <laughs> नए फादर मतलब नए टाइप के question. Father of civil revolution बच्चों अगर पूछ लिया जाए तो किसको कहा जाता है? इंदिरा गांधी को। Indian railway, father of Indian railway, credit goes to Lord यस, हाँ, अब आवाज आ गई होगी मेरे हिसाब से, लेकिन यहाँ पता नहीं चला कब आवाज गई, थोड़ा ब्रेक हुआ होगा, तो या तो मैं रिवाइज कर देता हूँ या तो सारी लिस्टिंग आपके सामने है, सारी चीज हम देख चुके हैं अभी तक। आगे बढ़ते हैं। तो इसके पहले हमने किसका देखा, आपके father of surgery Sushruta, father of civil engineer J R D Tata, father of peasant movement N G Ranga, father of red revolution Vishal Tiwari, M S Swaminathan, most important जो आपसे बताया, आवाज अगर मेरी गई होगी तो आप जान गए होंगे, ठीक है ना, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसको तो पूरा रटे रहो। Father of Hindutva B D Savarkar. तो ये हो गया आपका, I think ये भी आप मेरी आवाज में ही रहे होंगे। तो फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट बच्चों किसको कहा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्वामीनाथन की तरह ये भी है आपका Bal Gangadhar Tilak, father of air force Subroto Mukherjee, Indian navy Chhatrapati Shivaji Maharaj बताया कि काफी स्टार्टिंग में उन्होंने ही रोल प्ले किया। वेटरनरी साइंस ध्यान में रखिएगा, Salil Hotra and father of wheat revolution, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Father of Indian seed industry किसको कहते हैं, बी आर वार्ले। फिर उसके बाद इंडियन जर्नलिज्म हिक्की जी को कहा जाता है। Major Dhyanchand is known as the father of hockey. Father of Indian history Megasthenes, क्योंकि इन्हीं की सारे बुक्स अकाउंट्स जो हमारे हिस्ट्री में है इन्हीं से मिलता है, सारी information sources of the ancient history इन्हीं को जाता है। Father of Indian army Single Lawrence, Homi Jehangir Bhabha को father of Indian nuclear energy. तो ये सारी बातें तो आप सुन ही चुके होंगे, अगर आवाज मिस हुई होगी तो मैं यहाँ पे रिकॉल कर दिया हूं। अब आगे बच्चों हम लोग देख लेते हैं वर्ल्ड लेवल पे। तो वर्ल्ड लेवल पे father of relativity Albert Einstein, father of telephone Alexander Graham Bell, ठीक है ना, इन्होंने आविष्कार वगैरह किया इसलिए इनको कह दिया जाता है। Father of D N A fingerprint Alec John Jeffrey and father of modern chemistry किसको कहा जाता है, एंटोनी लोवजियर, ठीक है ना। And father of economics, most important question, अक्सर एग्जाम में पूछा गया है, एडम स्मिथ को कहा जाता है फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। इनकी जो बुक थी वेल्थ ऑफ नेशन सेवनटीन सेवेंटी सिक्स में आई थी, जो कि बहुत बड़ा रोल प्ले किया इकोनॉमिक्स के इंफॉर्मेशन से रिलेटेड, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट बुक मानी जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, जल्दी से देखते हैं। Father of anatomy Andreas Vesalius, father of electricity Benjamin Franklin, important है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Father of computer most important, हजारों बार हजारों एग्जाम में पूछा गया है, किसको, Charles Babbage. Father of evolution किसको कहे जाते हैं, Charles Darwin. Most most most, इनको भी दो तीन बार मोस्ट लगा लो, ठीक है। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, सब तो एकदम पूरा एकदम सुपर डुपर हिट क्वेश्चन है। Father of numbers Pythagoras, Pythagoras theorem वगैरह देखो हम लोग पढ़ते आते हैं, तो फादर ऑफ नंबर्स किसको कहा जाता है, पाइथागोरस को, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट चीजें।
Father of email Ray Tomlinson, जो हम लोग ईमेल करते हैं उन्होंने इस शुरुआत वगैरह किया, that's why इनको क्रेडिट दिया जाता है father of email. Father of television Philo Farnsworth. Father of mobile phone जो हम लोग यूज करते हैं मार्टिन कूपर, ठीक है ना। Father of electronics Michael Faraday. Father of artificial intelligence A I जो आज के समय काफी बड़ा रोल प्ले कर रहा है हर चीज में, John McCarthy. And father of atom bomb, जो दगेगा तो पूरा धमाका करके सब उड़ा देगा, तो किसको कहा जाता है? जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर, ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा, ओपेनहाइमर को कहा जाता है फादर ऑफ एटम बम, ठीक। Father of architecture Imhotep, father of homeopathy Hahnemann, father of railway George Cayley को कहा जाता है father of railway. Father of aviation बच्चों किसको कहते हैं? George Stephenson. And the father of physics Galileo Galilei, ठीक है। फादर ऑफ ज्योमेट्री यूक्लिड को कहा जाता है, ये भी ध्यान में रखना। मॉडर्न फिजिक्स से भी आप ध्यान में रखिएगा कि इसको कहा जाता है गैलीलियो गैलीली को कहा जाता है। Then modern computer का क्रेडिट किसको जाता है? इनको फादर कहा जाता है मॉडर्न कंप्यूटर का, तो एलन टर्निंग, ठीक है ना। ये सब याद रखिएगा, कुछ सिर्फ कंप्यूटर आ जाए, मॉडर्न कंप्यूटर आ जाए तो ये सब चीजें मत देखिए, कंप्यूटर देखिए सट्ट दे मार दिए कुछ और तो गलत हो जाएगा। सारी चीजों को बारीकी से क्वेश्चन आपको पढ़ना है, ठीक है ना। Father of biology Aristotle, father of nuclear physics Ernst Rutherford, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान में रखिएगा। जीन थेरेपी के थेरेपी के फादर किसको कहा जाता है? French Anderson. And the father of American constitution is known as James Hutton, ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, ब्लड ग्रुप्स, जो आपका ब्लड ग्रुप्स होता है, ए है, बी है, पॉजिटिव निगेटिव, कैसे क्या जैसे आप पता लगा दे, तो सबसे पहले अगर किसी को क्रेडिट जाता है, इसको खोज किया, इसको लोगों तक पहुंचाया जाना, तो that's why he is known as Karl Landsteiner. Most important, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। Father of philosophy Rene Descartes. Father of thermodynamics किसको कहते हैं? Sadi Pitroda. Father of quantum mechanics Max Planck, ठीक। तो ये सब है, दो तीन इसमें इंपॉर्टेंट है। फिलोसफी हो गया, ये आपका ब्लड ग्रुप्स वगैरह हो गया, ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, आए हुए हैं, तो इनको हमें ध्यान में रखना है। मॉडर्न डेमोक्रेसी के फादर किसको कहते हैं? Father of modern democracy John Locke, ठीक है। आप नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे तो वहां पे था आपके फ्रेंच रेवोल्यूशन वाले चैप्टर में। Father of biotechnology biotechnology Carl Encke को कहा जाता है father of biotech. Father of classic mechanics Isaac Newton. Father of mutation theory Hugo de Vries, ठीक। तो यहां पे कौन है? Father of modern democracy important है। मैकेनिक्स वगैरह भी आपका पूछ लिया जाता है, लेकिन ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते बच्चों, <laughs> आगे कैसे बढ़ेंगे सर, अब तो हो गया। तो इतने सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट्स में से थे आपके, that's why बहुत फादर्स पड़े हैं <laughs> इसलिए आपके इंपॉर्टेंट जो था वही लेके आया, जो जरूरत थी आपके एग्जाम में जो पूछा जा सकता है उन्हीं को लेके आया गया, ताकि आप इतना ज्यादा ना हो जाए कि सब सर से ऊपर उठ जाए। ठीक है, तो इस सेशन में काफी कुछ आप लोगों ने सीखा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। बाकी सारी चीजें आपको बताई हैं, इंफॉर्मेशन डे टू डे मिल ही रही हैं, नए इंफॉर्मेटिव वीडियोस आ रहे हैं, करंट अफेयर्स से रिलेटेड, आपके किससे एकेडमिक्स से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड, कब एग्जाम होगा, आंसर की आपकी आने वाली है, रिजल्ट्स आपके आने वाले हैं, काउंसलिंग स्टार्ट होने वाला है जिन्होंने C U E T twenty twenty two exam दिया है, ठीक है ना। जिन बच्चों के थर्टीएथ ऑफ अगस्त को पेपर कैंसिल हो गए थे, पोस्टपोन हो गए थे, उनका भी आठ सितंबर तक एग्जाम ले लिया जाएगा। तो आपको पूरा अपडेशन सारी चीजें मिलती रहेंगी। आप ट्वेंटी फोर सेवन हमसे जुड़ सकते हैं, कभी भी कोई क्वेरीज हो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, सर ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, ये क्वेरीज हैं। अब तो यू जी सी की तरफ से भी एक ई समाधान पोर्टल लॉन्च किया जा रहा है, वहां पे आप जाके, ऐसा सुनने में आया है, क्वेश्चन पुटअप कीजिए, दस दिन में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। खैर ठीक है, एग्जाम वो कराए तो आप देख लिए कितना ज़्यादा हर तरीके से परेशानियों का सामना करना पड़ा, तो वहाँ पे अगर आपकी सारी दिक्कतें सॉल्व हो जाती हैं तो भगवान की कृपा होगी। बाकी आप हमसे जुड़िए, नए कोर्सेस हमारे लॉन्च हो चुके हैं, टू ज़ीरो टू थ्री यानी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की पूरी तरीके से तैयारी हो चुकी है इधर से। अब आपको तैयारी करना है हमसे जुड़ के, अपने करियर को, अपने कोर्स को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। Top most mentor educators guide करेंगे आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। सबसे जरूरी तो यही चीज होती है हर एक तैयारी में, हर एक परीक्षा के लिए, क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना। ये काम हो जाए तो आपका आधा काम हो चुका है। तो ये सब बच्चों चीजें ध्यान में रखते हुए इनरोलमेंट लीजिए। क्लासेस डैशबोर्ड पे आपको सारी चीजें मिलेंगी, आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगे, लाइव क्लासेस मिलेंगे, ई बुक्स मिलेगा, मॉक मिलेगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, मतलब पूरा एकदम फुल फ्लेज एक प्लेटफॉर्म पे, तो बहुत अच्छी बात है। तो इनरोल कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लाइव को जो चल रही है क्लास उसको शेयर कीजिए, जो नहीं देख पाए वो बाद में भी देख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि तो बहुत बड़ी चीज छूट गई, आप बाद में भी देखिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लोगों को भी बताइए कि एक अच्छे प्लेटफॉर्म से जुड़े जहां पे उनकी सारी प्रॉब्लम्स और उनकी पढ़ाई लिखाई अच्छे से हो सकती है और अपने एग्जाम को आसानी से क्लियर कर सकते हैं। ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care to all of you, good luck.